यदि आपके पास एक मुस्तरासी हो और आपको mutual fund में invest करना हो आपके सामें दो प्रस्णावते हैं कि हमें किस segment में investment करना चाहिए और हमें STP mode means systematic transfer plan mode या one time invest करना चाहिए STP mode की बारे में यदि आपको जानकारी है तो अच्छी बात है यदि इसके बारे में और जानकारी चाहिए उपर दिये गए आई link पर click करके इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं यहां इस इस वीडियो के purpose है तो मैं बता दू कि STP plan में एक source fund होता है एक target fund होता है target fund वो fund होता है जहां हमें invest करना होता है और source fund वहां होता है जहां amount को हम पार करते हैं वो normal liquid fund होता है और इस study में इस analysis में हमने source fund के capital appreciation और इसके capital gain tax को ignore किया हुआ है इसलिए हमें लिखा है SAP या STP mode otherwise यह एक ही तरह के treatment दोनों होते हैं और दोनों ही STP या SAP एक जायर आर से ही assess किया जाते हैं आज हम चर्शा करेंगे small cap segment की और चर्शा करेंगे कि यदि हमें SIP या STP mode of investment opt करना हो हमें कौन से fund को shortlist करना चाहिए जो कि बहतर return दे सके इसके इसके लिए हमने small cap segment for SIP और STP purpose of investment के लिए हमने analysis की हुई है और हमने 5 fund को इसमें shortlist किया हुए है कि यदि मेरा ये वीडियो को पसंद आए इसको like करें अपने friends के साथ share करें और आप यदि first time हमारे channel को visit कियें तो subscribe करें और subscribe करने के बाद बगलें जो bell icon है उसको जोड़ दबाएं ताकि हमारे नए वीडियो की notification आपको लागतात मिलती रहे एस्ट्रों टेक्स फिन में आपका एक पर फिर सवागत है मेरा नाम डीम जाय है सेपी या सेपी मोड ऑफ इन्वेस्पेंट परपस है तो हमने small caps segment का एनालसिस तीन क्रेटरिया पर किया है इस में से पहला दो क्रेटरिया है रिटर्ण अनालसिस और दूसरा है रिशक अनलसिस रिटर्ण अनलसिस में पांस परामिटर्स लिए हैं हमने वो सारे फंड जो दस साल या उससे अधिक पौने उसको इंक्लूट किया है हमने वो fund इंक्लूड किया है जिनका 8-years का CIGR 19% से अधिक है हमने वो fund इंक्लूड किया है जिनका 3-years का CIGR more than 25% है और वन ये का टेलिंग रिटर्न मोर दन 15% जितने भी fund के हैं एक साइर टेलिंग रिटर्न उसको हमने इस उसमें सामिल किया है और इसके लिए यह जो हमने 19% 25% 15% लिया है यह कोई जादू नहीं इसकी एक बेसिस है वो बेसिस है कि रेस्पेक्टिव इयर में उस कैटो सब्सक्रार था उसको हमने में मारे रहा है जब उसको हम देखते हैं तो हम देखते हैं कि एती एस में 18.99 था इसलिए हमने 9% 19% लिया हमने बेस्मार्ग यहां 24.4% था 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 यहां 25% लिया यहां 24.17 था तो यहां 25% लिया और 1-year return was 4.4% for for category, small category और इसलिए हमने इसको more than 15% लिया फिर दूसरा कैटेरिया है risk analysis, risk analysis के लिए हमने 5 parameters लिये है, standard deviation, sarpy ratio, shortening ratio, beta और alpha, यह standard deviation इन 4 parameters के बारे में दिया आपको जानकारिय अच्छी बात है, यदि इसके बारे में कुछ और जानकारिय चाते हैं, तो उपर दिये गए, आई बटन पर क्लिक करें और इसके बारे में जानकारिय ले सकते हैं, और तीसरा कैटेरिया जो है, वो है asset under management, इन सारे fund, सारे shortlist करने के बाद फिर decide देखते हैं कि इसका asset under management क्या है, तो हमने एक parameter में 5 sub parameters, दूसरे parameter में भी 5 sub parameters और एक parameter और इन तीनों को मिला के fund को shortlist किया है, और जब हम shortlist करते हैं, तो उसके पहले एक यह बता दूँ कि यह जो हमने fund लिये हैं, 10 years से पुराने fund थे, वो total 10 थे, 8 years के XIR जिसका 19% से अधिक था, वो 7 fund थे, 5 years CIR, XIR जिसका 25% अधिक था, वो 6 fund थे, 3 years XIR जिनका 25% अधिक था, वो 9 fund थे, और 1 year trading return जिनका trading return 15% से अधिक था, वो total 10 fund थे, और इन पांचों parameters के और इस shortlist के basis पे, जो हमने 5 fund select किये, वो है, SDFC, Quant, Nippon, ICIC और Quotak Emerging Equity, ये fund जो हैं, जिस सेरेटर में लिखे हुए हैं, इसका ranking से कोई समझ नहीं है, हमने इन criteria पे, जो XIR का criteria था, इस criteria के basis पे, हमने ये 5 fund shortlist किये, और ये shortlist करने का तरीका ये अपनाया है हमने, कि जो, जो fund इन 5 parameters में common थे, वो, और second stage में, वो सारे funds, जो इन 5 में से 4 parameter में common थे, वो fund, उसके हिसाब से 5 fund shortlist हुए, जब इसका respective year का XIRR देखते हैं, तो हम देखते हैं, कि 1 year में, सबसे अधिक 27.7% SDFC का था, 3 years में, सबसे अधिक 34.88, कौन का था, त्री येर में, सबसे अधिक 36.7, ये भी कौन का था, 8 years में, भी सबसे अधिक 24.9% ये भी कौन का था, और 10 year में, सबसे अधिक 33.9% था, ये था, निपौन का, हलांकि इसमें देखें, तो हो सकता है कि, जैसे SDFC, 1 year में top पर था, तो 10 year में, ये सबसे कब ICIC था, उसके बाद next number 19.66 SDFC का था, ये एक एक भी है, on the basis of XIRR, all these 5 funds, अब इसको हम compare करते हैं, इसके risk analysis के लिए, जो पांच parameter से लिए हुए थे, हमने standard deviation, सार्पे ratio, shortening ratio, beta और alpha, इसमें हम देखते हैं, यदि alpha की बात करें, तो सबसे अधिक alpha quant का, यदि beta की बात करें, तो सबसे कम beta 84, सबसे कम beta 80, अब बारी, एक कोटक emerging का, shortening की बात करें, तो सबसे अधिक, 4.55 ये भी ICIC का, ये सार्पे की बात करें, तो सबसे अधिक, 2.06 ये quant का, और standard deviation की बात करें, तो सबसे कम, इस 18.14 ये निपॉन का, अब बारी analysis करने की और conclude करने के, आपके निर्ने लेने की बारी, अब देखें, यदि return analysis के front पे देखें, तो 10 year में सबसे अधिक, निपॉन का, जो सबसे बड़ा benchmark है, 8 years में सबसे अधिक 24.9 ये quant का, 5 years में सबसे अधिक ये quant का, 3 years में सबसे अधिक quant का, और 1 year में सबसे अधिक 27.7 HDFC का, यदि हम के return के basis में देखें, हमें लगता है कि out of 5 parameters, 3 parameters में कौन लीट कर रहा है, so it must be kept at number 1, लेकिन इसके साथ सबसे ये भी देखना है, standard deviation, standard deviation का सबसे अधिक, standard deviation सबसे अधिक, शौटीन और ठीक है, बीटा, बीटा भी सबसे अधिक, तो ये दोनों मिलाके in all the five funds, हमने 5th number पर रखा है, ICICI को अब बात ये है कि ICICI को 5th number पर क्यों रखा हमने, सबसे पहलाकारम, ICIC का 10-year का CSR, it is 17.84%, ये सबसे कम in among all these five funds, और 10 years का XIRR, it tells something, it sounds something, जैसे 23.99% 10 years का XIRR, it says something, ये कुछ बोलता है कि भाई, ये क्या है, और one year में जो currently चल रहा है, ये सबसे कम 12.84% one year के TR के basis पे, इसके बाद standard deviation 18.26, ये सबसे अधिक तो नहीं है, लेकिन फिर भी कईयों से अधिक है, इसका beta 0.84, ठीक है, alpha 8.33, it's my opinion, it must be kept at number 5, चोथे number पे रखा है हमने, Quant को जिसको की आजकल, just the blue-eyed mutual fund for the investors, सारे investors Quant की बातें करते हैं, मैं इस कावरे में चर्चा नहीं करूंगा, क्या अच्छा है, क्या बूरा है, but I kept it at number 4, इसका एक कारण ये भी है, कि इसका asset management Quant का, और ICIC का काफी कम है, जिसकी चर्चा हम आगे करेंगे, त्रीसे number पर लखा है हमने, SDFC को, SDFC को त्रीसे number पर रखने का कारण, जो currently चलता है, 27.71 year का TR, ये among all the five funds, it is the highest, और ये बात करें हम, अलफा की ये भी ठीक है, शॉटीन रचे 3.53 ये भी ठीक है, शॉटीन ओ, सारपे रचे 1.82 सबसे बहतर तो नहीं है, लेकिन ठीक है, अच्छा है, और first number पर रखा है, आपने निपान को, अब कहें कि निपान को first number पर आपने क्यों रखा, निपान का देखा सबसे जो strong point है, ये 10 years का एक सा यारा, it is 23.9%, it is the highest among all the five funds, remaining four funds, और किसी भी year में, किसी भी year में, एक 8 year छोड़के जहां की 22.74 जहां की 19% बेजमार्ग था, right from first year to 10 year, इसका consistent return है, और इसके अलाबे, शौटे, सारपे ratio 2.01, it is good, शौटी नो 3.85, good, बीटा जो है, it is 0.86, average ठीक है, इस segment की हिसाब से, और 9.45, it is alpha, it is the second, after quant, सबसे अच्छा alpha, इसी का है, ये मेरा ranking, लेकिन ये ranking में, हमारे viewers की view अलग-अलग हो सकती है, depending upon their perception, their own perception, तो ये कहना, कि ये first पर क्यों आया, ये second पर क्यों आया, सबका perception अलग-अलग, अब निर्ड़ लेने की बारी, लेकिस कारनते और, तो आया है, ये सी की की ब Talent की की में, मच्क्राव अब लेत क्या है, ये तो लेकिस कार değए में, आया हुआे से, जो इए ने कोईए में